नमः संस्कृताय। Sanskritganga दारागंज प्रयागराज से मैं SarwagyaBhooshan और आपके सामने फिर से अभी आपने एक वीडियो संधि प्रकरण में पढ़ने जा रहे हैं। इसके पहले आपने संज्ञा प्रकरण के 11 बहुविकल्पीय प्रश्नों की चर्चा आपसे हुई है। तो संधि प्रकरण में आज फिर मैं इस वीडियो में 11 प्रश्न आपको देने वाला हूं संधि एकादशी के नाम से, जो परीक्षाओं में आपसे, चाहे वो TGT, PGT, UGC, NET, JRF किसी भी परीक्षा में आप बैठ रहे हो, तो जो इंपॉर्टेंट सवाल, देखिए संधि प्रकरण आपने एक बार पढ़ा है, सूत्रों से पढ़ा है, उदाहरणों को पढ़ा है। अब हम लोग उसको पढ़ रहे हैं कि बहुविकल्पीय प्रश्नों के रूप में हमारे सामने संधि किस प्रकार से आ सकती है। तो आइए हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको दे रहे हैं। उनमें सबसे पहला प्रश्न है कि संधि क्या है या संधि किसे कहते हैं। मान लीजिए ऐसा सवाल आपसे पूछ ले तो दो पदों का मेल संधि है कि दो वर्णों का मेल है कि दो दूरवर्ती पदों का मेल है कि इनमें से कोई नहीं है। आप जानते हैं कि दो वर्णों का मेल संधि कहा जाता है, इसलिए जो बी वाले विकल्प में लिखा है, चूंकि दो पदों का मेल तो समास है और दो वर्णों का मेल क्या है, संधि है। दो वर्णों का मिलना और उन दो वर्णों के मिलने के बाद कोई विकार या परिवर्तन हो, उसी को हम संधि कहते हैं। इसीलिए इसका भी उत्तर होगा संधि किसे कहते हैं, तो आप लिखिएगा दो वर्णों का मेल, बी वाला विकल्प सही करिए। दूसरा प्रश्न है संधि कहाँ आवश्यक नहीं मानी जाती है। प्रश्न एक बार और देखिएगा, संधि कहाँ आवश्यक नहीं मानी जाती है। ये भी एक बार यूपीजीआईसी की परीक्षा में पूछा गया सवाल है 2009 में। और आपने एक कारिका पढ़ी होगी कि संहितैक पदे नित्या नित्या धातु उपसर्गयोः नित्या समासे वाक्ये तु सा विवक्षाम अपेक्षते। अर्थात संधि एक पद में अनिवार्य है, आवश्यक है। धातु और उपसर्ग में संधि आवश्यक है, अनिवार्य है। समास में भी संधि आवश्यक है, अनिवार्य है, लेकिन वाक्य में संधि अनिवार्य नहीं है, आवश्यक नहीं है। सवाल यही पूछा जा रहा है कि संधि कहाँ आवश्यक नहीं मानी जाती, अर्थात संधि कहाँ पर अनिवार्य रूप से करना आवश्यक नहीं है। इसलिए आपको लिखना चाहिए वाक्ये तु सा विवक्षाम अपेक्षते, अतः दूसरे का डी विकल्प सही हो जाएगा। और संधि एक पद में अनिवार्य है, आवश्यक है, धातु उपसर्ग में अनिवार्य आवश्यक है, समास में भी अनिवार्य है और वाक्य में वो ऐच्छिक है, इसीलिए दूसरे का डी विकल्प सही हो जाएगा। व्याकरणे संहिता पदेन सूच्यते। व्याकरण शास्त्र में हम संहिता पद से किसको कहते हैं? संहिता पद संधि में, संधि में काम आता है कि समास में, कि लोप में, कि कारक में। तो आप ये जाने रहे संहिता शब्द संहिता पद से सूचित होती है संधि। व्याकरणे अर्थात व्याकरण शास्त्र में संहिता पदेन सूच्यते, संहिता पद से किसकी सूचना दी जाती है? तो आपको लिखना है तीसरे का ए, संधि। संधि के कारण क्या हो सकता है? अरे संधि के कारण कहीं लोप होता है कि क्या कोई नया वर्ण आ जाता है, कि दो में से एक का द्वित्व होता है, अथवा उपर्युक्त तीनों परिवर्तन होते हैं। तो आप ये ध्यान रखिए, संधि के कारण कहीं कहीं लोप भी होता है, जैसे विसर्ग इत्यादि का लोप हो जाता है। कोई नया वर्ण आता है, जैसे आप ई के स्थान पर या कर देते हैं, ये नया वर्ण आ गया, और दो में से एक का द्वित्व हो जाता है। तो कभी-कभी दो वर्णों को आप देखेंगे कि नकार का द्वित्व हो गया, पंचमाक्षर का द्वित्व हो गया या तकार का द्वित्व हो गया, तो द्वित्व होना भी संधि में होता है, लोप होना भी संधि कार्य होता है। कोई नया वर्ण आ जाए ये तो संधि होती ही है। इसलिए उपर्युक्त तो तीनों परिवर्तन संधि में होते हैं। चौथे का डी वाला सही कर लीजिए। पांचवा है अच संधि किसे कहते हैं? अच माने स्वर, बहुत सरल सवाल है। अच संधि किसे कहते हैं? तो व्यंजन संधि को कि स्वर संधि को कि विसर्ग संधि को कि इनमें से कोई नहीं। पांचवें का सवाल का उत्तर हो जाएगा स्वर संधि को अच संधि कहते हैं। इसी तरह व्यंजन संधि को हल संधि कहते हैं। और विसर्ग का नाम विसर्ग है, विसर्जनीय संधि कहिए चाहे विसर्ग संधि कहिए। तीन प्रकार के मुख्य रूप से संधियां आपने पढ़ी होंगी। वैसे तो हम लोग पंच संधि प्रकरण जब पढ़ते हैं, लेकिन मुख्य रूप से हम संधि के तीन प्रकार ही देखते हैं, व्यंजन संधि को, स्वर संधि को और विसर्ग संधि को। पूछा है कि अच संधि किसे कहते हैं, तो आप लिखिएगा स्वर संधि को। फिर है हल संधि में विकार होता है। हल संधि में क्या व्यंजन का विकार होता है, व्यंजन बदलता है कि स्वर बदलता है कि विसर्ग बदलता है कि उपर्युक्त तीनों का। अब आप उत्तर देख लीजिए। हल माने व्यंजन। अब पूछ रहा है कि हल संधि में विकार किसका होता है, तो हल संधि में विकार होता है व्यंजन का। हल माने व्यंजन, इसलिए छठवें का क्या उत्तर हो जाएगा? ए, व्यंजन। सातवां प्रश्न है, वाक्य में संधि करना अथवा न करना, वाक्य में संधि करना अथवा न करना ये क्या कहलाता है? ऐच्छिक कि निषिद्ध है कि उपर्युक्त दोनों कि इनमें से कोई नहीं। फिर से वही वाली कारिका आप याद करिए, कौन वाली? कि संहितैक पदे नित्या नित्या धातुपसर्गयोः नित्या समासे वाक्ये तु सा विवक्षाम अपेक्षते। तो आप ये कहें कि भाई वाक्य में संधि करना अथवा न करना क्या है, तो ये ऐच्छिक है। वाक्य में संधि करना न करना क्या है? ऐच्छिक है। इसलिए सातवें का क्या उत्तर होगा? ए, धातु और उपसर्ग में संधि करना है। ये उसी प्रश्न का सवाल है। क्या धातु और उपसर्ग में संधि करना क्या है? ऐच्छिक है कि अनिवार्य है कि निषिद्ध है कि उपर्युक्त तीनों है। फिर से उसी कारिका को याद करिए, कहीं संहितैक पदे नित्या नित्या धातु उपसर्ग, नित्या माने अनिवार्य। पूछ रहा है कि धातु और उपसर्ग में संधि करना क्या है? अनिवार्य है। अथवा अनिवार्य नहीं लिखा होता तो नित्य है, अथवा नित्य नहीं लिखा होता तो आवश्यक है। चाहे धातु और उपसर्ग में संधि आवश्यक है, नित्य है, अनिवार्य है, ऐसा कह सकते हैं। समास में संधि करना नित्य है, आवश्यक है, अनिवार्य है, बोलो हाँ। और एक पद में भी संधि अनिवार्य है, नित्य है, आवश्यक है। तो पूछ रहा है कि धातु और उपसर्ग में संधि करना है, तो आप लिखिए अनिवार्य है। आठवें का बी सही कर लीजिए। नौवां प्रश्न है आपके सामने, संहिता का तात्पर्य क्या है? हम सब संहिता संज्ञा से ये सवाल हो रहे हैं। संहिता आपने पढ़ी होगी ना, परः सन्निकर्षा संहिता, संज्ञा प्रकरण में इसकी चर्चा हुई है। संहिता का तात्पर्य क्या है? श्रेष्ठ पदीयता या पदार्थ संबंध या पराः सन्निकर्षा या वाक्यार्थ संबंध। तो मेरे ख्याल से प्रत्येक व्यक्ति को इसका उत्तर पता होगा। संहिता का क्या तात्पर्य है? संहिता का तात्पर्य है परः सन्निकर्ष संहिता। परः माने अत्यंत, सन्निकर्ष माने समीपता, वर्णों की अत्यंत समीपता ही संहिता कही जाती है व्याकरण शास्त्र में। सवाल पूछा है कि संहिता का तात्पर्य क्या है, तो लिखिए परः सन्निकर्ष। दसवां प्रश्न है, हल संधि कहते हैं। अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, पांचवें को पढ़ा था, पांचवा प्रश्न देखिए, अच संधि कहते हैं आपने पढ़ा, अब है हल संधि किसे कहते हैं? तो हल संधि स्वर संधि को कहते हैं कि व्यंजन संधि को कहते हैं कि विसर्ग संधि को कहते हैं कि मुख संधि को कहते हैं। देखिए, मुख, प्रतिमुख, विमर्श, अवमर्श इत्यादि ये तो नाट्य संधियां हैं, और स्वर संधि को हम अच संधि कहते हैं, व्यंजन संधि को हल संधि कहते हैं, विसर्ग संधि को तो विसर्ग संधि कहते ही हैं। इसलिए सवाल था कि हल संधि किसे कहते हैं, तो आप बी वाला विकल्प सही करिए, व्यंजन संधि को। अब आखिरी सवाल संधि से जुड़ा हुआ, हम 11 प्रश्नों की सीरीज लेकर के आए थे। इस 11 प्रश्नों की सीरीज में आखिर आखिरी प्रश्न है, संधि है यानी संधि क्या है? संधि पद विधि है, क्या संधि में एक पद दूसरे पद से मिलता है? कि संधि वर्ण विधि है, संधि में एक वर्ण दूसरे वर्ण से मिलता है, या इनमें से दोनों, या इनमें से कोई नहीं? चार विकल्प आपके सामने। संधि क्या है? पद विधि, वर्ण विधि, इनमें से दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो आप समझ गए होंगे कि प्रश्न ग्यारहवें का उत्तर होगा वर्ण विधि, चूंकि ग्यारह का बी सही होगा। एक वर्ण दूसरे वर्ण से संधि में मिलता है, चाहे वो यण संधि हो, चाहे अयादि संधि हो, चाहे दीर्घ हो, चाहे गुण हो, चाहे वृद्धि हो, चाहे पूर्व रूप हो, पर रूप हो, व्यंजन हो, विसर्ग हो, तो इनमें वर्णों से वर्ण का ही मेल होता है। इसलिए संधि क्या है तो आप लिखना संधि वर्ण विधि है, और पद विधि पूछे तो समास पद विधि है। ठीक है, तो मित्रों आज यही बस 11 प्रश्नों की सीरीज में कोशिश करूंगा कि आपको 11-11 प्रश्न परीक्षा तक में इतने सारे हो जाएं। ये 11 प्रश्न लेने के पीछे का और कोई रीज़न नहीं है। 11 रुद्र होते हैं और 11 हमारे यहाँ शुभ संख्या मानी जाती है। 11 रुपया किसी को दक्षिणा दिया जाता है, नहीं, 11 बार परिक्रमा की जाती है यज्ञ में। तो 11 को एक हमने अपनी भारतीय संस्कृति का एक पवित्र संख्या है, एक पवित्र संख्या है, इसलिए 11 को चुना गया है। बहुत बहुत धन्यवाद। नमः संस्कृताय।